तो एवरेज अगर बोलूं फर्स्ट टाइम जब आप पढ़े एवरेज टोटल पूरा दिन कितनी देर तक पढ़ते थे?
आपकी सर अच्छी बात लगी कि आप ज़्यादा स्पीड से भी नहीं पढ़ाते और आपके समझाने का जो तरीका है वो बहुत ही अच्छा है।
तीन हजार घंटे पढ़ने के बाद बच्चा 44 रैंक लाके अपने जीवन में कामयाबी इसने पाई है। सिंपल सी चीज है। तो आसान तो है नहीं रास्ता।
मेरे पापा जी थे वो 2022 में एक्स मतलब देहांत हो गया था उनका।
2022 में किस वजह से?
जी सर, वो कैंसर हो गया था उनको, यूपी बोर्ड से।
अच्छा, तो Hindi medium background, UP board, ठीक है, और गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा हुआ लड़का, उसको आठ दस बारह घंटे की मेहनत लगती है, तो मेहनत करो ना।
जी सर।
हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक और cpo 2023 के इंटरव्यू में। और आज हमारे साथ जुड़े हैं हमारे बहुत ही खास स्टूडेंट Aryan चौहान, जिन्होंने cpo 2023 में रैंक 44 हासिल किया है। और Aryan पहला अटेम्प्ट था, दूसरा था?
सर ये सेकंड अटेम्प्ट था मेरा।
सेकंड अटेम्प्ट में इन्होंने 44 रैंक हासिल किया। अब ये दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर जो लग चुके हैं, अब हमारे साथ ही रहेंगे क्योंकि हम भी लोग दिल्ली से ही हैं, दिल्ली रहते हैं, तो हमारे बहुत नजदीक आ गए हैं। और वैसे जो ये बिलोंग करते हैं, कहाँ से हो आप?
सर मैं किरठल गाँव है मेरा, जिला मेरा बागपत जिला है सर, स्टेट यूपी।
तो वहां से बिलोंग करते हैं। और इस बार बागपत से बहुत सारे Selection जो हैं सब इंस्पेक्टर में आए हैं। और बात है, गांव से जुड़ा हुआ जो बंदा होता है वो हमेशा एनर्जेटिक होता है, स्वस्थ होता है, तो फिजिकल में तो कोई खासा ऐसी प्रॉब्लम आई नहीं होगी
सर फिजिकल में कोई प्रॉब्लम नहीं आई सर, वो दस दस दिन के अंदर अंदर मेरा फिजिकल हो जाता था।
वैसे ही। तो पहले स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट आओगा ना?
जी सर। पहले सर मैंने रेस की मतलब आर्मी की की रेस की तैयारी की थी मैंने, तो उसके बाद मैं पढ़ने के लिए गया था वो क्यों क्योंकि कोविड में मैंने रेस की तैयारी की थी।
अच्छा, अरे बहुत बढ़िया। हाँ,
उसके बाद जब वो आर्मी की कोई भर्ती आई नहीं, तो उसके बाद स्टडी में लगा था मैं सर।
फिर आपका यहाँ हुआ।
जी सर।
तो सबसे पहले cpo किसने बताया कि, कि cpo की तैयारी कर ले यार एग्जाम में कई बार, क्योंकि पहली बार कोई ना कोई तो बताता ही है।
सर cpo की तो जी सर, वो गांव में एक फ्रेंड है, वो वो बताते थे कि इससे मतलब सीएपीएफ में और दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है ये, तो उस उसके मतलब रेफरेंस से मैंने ये फॉर्म भरा था पहली बार।
हम्म हम्म
मुझे नहीं पता था, पहले नहीं पता था cpo के बारे में, सीजीएल के बारे में, ये ये नहीं जानते थे हम गाँव में।
अच्छा। हम्म तो जब आपने अपना फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, आपने मेरा बैच कौन से साल में लिया था?
जी सर। सर 2021 2021।
2021। तो अच्छा, बहुत बढ़िया। तो जब आपने पहला अटेम्प्ट दिया तो उसमें Selection हुआ था या नहीं हुआ था?
जी सर। सर Selection हुआ था उसमें सीआरपीएफ मुझे मिली थी।
अच्छा, तो आपको सब इंस्पेक्टर चाहिए था,
जी सर। जी सर, ये दिल्ली पुलिस चाहिए थी मेरे को। जी सर।
दिल्ली पुलिस चाहिए था। अच्छा, उसमें सीआरपीएफ मिली थी, आपको दिल्ली पुलिस में चाहिए था।
जी सर।
ठीक है, तो उसके बाद जो ये गैप आया तो उसमें ऐसा कुछ हुआ, पढ़ने का मन नहीं था या थोड़ा रिलैक्स हो गए, चलो अभी तो पढ़ा हुआ है?
यस। नहीं वो सब जब मैंने पेपर वो पहले वाला cpo 2022 दिया था, तब मैं थोड़ा रेस्ट फील कर रहा था, तो मैंने पढ़ना छोड़ दिया था उस टाइम पे।
हम्म अच्छा अच्छा।
तो फिर मेरिट लगी, वो मुझे सीआरपीएफ मिली, तो फिर से मैं मतलब फार्म फॉर्म भरा मैंने, तो फिर फिर से शुरुआत की थी।
हम्म
3-4 महीने का गैप लिया था मैंने बीच में। जी सर।
अच्छा, फिर दोबारा से उसमें लगे आप।
जी सर।
तो एवरेज अगर बोलूं, फर्स्ट टाइम जब आप पढ़े, एवरेज टोटल पूरा दिन कितनी देर तक पढ़ते थे? मतलब सारा कुछ जोड़ के, कोचिंग भी, क्लासेस भी, सेल्फ स्टडी भी, लाइब्रेरी भी, सब जोड़ के
सर सारा कुछ सर 8 से 12 घंटे का हो जाता था मेरा।
आठ से बारह घंटे हो जाते ना।
जी सर।
तो मेरे भाई ये चीज सब सुन लीजिएगा, और मैं अपने इंटरव्यू में खासकर इस बात पे बहुत ज्यादा फोकस रखता हूं, क्योंकि आजकल ब्रेन वॉश करने वाली वीडियोज इतनी ज्यादा चल रही हैं जिसमें बच्चा बोल देता है पांच छह घंटे पढ़ा, प्रोडक्टिव पढ़ो तो उससे स्मार्ट अप्रोच अपना लोगे। देखो, प्रोडक्टिव पढ़ना उस बच्चे पर शोभा दे जाता है जो इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड से रहा हो, जिसकी इंग्लिश बहुत अच्छी पहले से रही हो, जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ा हो, अच्छे से एजुकेशन उसकी हुई हो, तो उसको बहुत सारी चीजें पहले से आ रही होती है, वो छह घंटे में चीजों को कवर कर लेता है। लेकिन गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने वाले जो स्टूडेंट होते हैं वो गवर्नमेंट स्कूल से आप ही शायद पास आउट थे, ठीक है, और हिंदी मीडियम आपका बैकग्राउंड था, तो Hindi medium background, UP board, ठीक है, और गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा हुआ लड़का, उसको आठ दस बारह घंटे की मेहनत लगती है, तो मेहनत कर लो ना यार।
जी सर, पास आउट में अल, जी सर, यूपी बोर्ड से। जी सर।
तो किसी की चिकनी चुपटी बातों में मत आओ। और फिर से मैं कहूंगा, आप पर डिपेंड करता है, कोई बंदा जो छह घंटे में पढ़ ले रहा है, हो सकता है वही चीज आप दस घंटे लगाओ, ठीक है। तो अपने आप का कंपैरिजन मत किया करो, देखो आपके लिए कौन सी बेहतर अप्रोच है। जैसे ये मेरे को बता रहे थे, मैं इंटरव्यू से पहले पूछ रहा था कि वोकैब आप कैसे याद करते थे, तो बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने तरीका बताया कि सर मैं वोकैब पढ़ता चला जाता था, बस सारा पढ़ता चला गया, फिर दोबारा से पढ़ता चला गया, फिर तीसरी बार पढ़ता चला गया, चौथी बार पढ़ता चला गया। ऐसा नहीं कि पचास दिन के कर रहा था मैं वर्ड, आपने पूरी वही अप्रोच लगाई है ना, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए, दोबारा पढ़ते चले गए, इस तरीके से अप्रोच है।
जी सर, ए
जबकि ज्यादातर स्टूडेंट जो है वो टारगेट रखता है, तो टारगेट रखने वाला मुझे लगता है थोड़ा सा इजी मैनर है, लेकिन इन्होंने अपना तरीका अपनाया।
जी सर।
वो कैब में याद होनी चाहिए यार, जो अच्छा लगे जैसे अपनाए तो वो अपनाना। वो कैब में पचास वर्ड ना करके तो पचास वाला क्यों नहीं फिट बैठा, मतलब क्या लगता है?
तो सर वो था ना कि वो बोलते थे कि जैसे पचास वर्ड आज पढ़ लिए तो कल का जब दिन आएगा कि पचास दोहराने हैं और अगले पचास पढ़ने हैं, फिर तीसरा दिन आया पचास वे पहले दिन के, फिर अगले दिन के पचास और तीसरे दिन के पचास, तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ, तो ऐसे नहीं था मेरा मतलब सीक्वेंस से, मतलब जितने अगर पचास है तो वो रिवाइज रिवाइज अगले दिन मैं नहीं करता था।
हम्म, पचास पहले के दोहराने, फिर अगले पचास याद। हाँ, तो तेरे को लगा सारे ही पढ़ डाले हैं। <laughs> अगर अच्छा, फिर वो पूरे ही सर्कुलेट आपने बार बार कर लिया, तो उसमें कुछ नोट भी किया जो वर्ड बार बार भूल रहे थे कि कॉपी में नोट
जी अ, जी सर, एक बुक एक बार कर। जी सर, मैं जैसे मेंस की तैयारी की थी तो जैसे कोई भी प्रैक्टिस सेट किया मैंने, अगर मुझसे कोई वर्ड नहीं आता था, कोई इडियम फ्रेज नहीं होता था, तो मैं उसको कॉपी में नोट कर लेता था।
हम्म। नोट करते थे। ये पता है हंड्रेड परसेंट सबकी कॉमन हैबिट है, जो भी टॉपर्स हैं, जो सिलेक्टेड स्टूडेंट हैं। और सबसे पहले तो यार मैं शुक्रिया करना भूल गया, आपका भी बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया, आप लोग मिलने आए। और ये पता है इससे होगा क्या, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं, सर फला फला स्टूडेंट का इंटरव्यू देखा था, उसके बाद मेरे में ये चेंज आ गया।
जी सर।
कुछ नहीं पता ना आपकी पंद्रह बीस मिनट की बातों में से कौन सी बात कौन से बच्चे को अच्छी लग जाए। ऐसा मैं एग्जाम्पल हर एक इंटरव्यू में बताता हूँ। एक बच्चा यूपी दरोगा की तैयारी कर रहा था, तो लाइब्रेरी में ऐसा नहीं होते आप जैसे ही भाई जो सेलेक्ट हुआ वो इनकम टैक्स में हुआ था एक लड़के का, वो तो लाइब्रेरी में मोटिवेट करने चला गया उनको।
जी सर।
तो जब वो मोटिवेट करने गया तो उसने बता दिया इनकम टैक्स में ये ये फायदे हैं या सीजीएल के ये ये फायदे हैं। अब उसने करना, उसको यूपी दरोगा की तैयारी थी, उसने बातें सुन के उसको लगा यार मैं भी SSC की तैयारी कर लेता हूँ।
जी सर। जी सर।
वो बंदा भी आज इनकम टैक्स में है। और ऐसे एक नहीं कई सारे ऐसे जो लोग हैं वो बनते वही तो, क्योंकि आप लोग उस चीज को बोलते हो।
यस सर, एग्जाम्पल्स तो बनते हैं तभी तो। जी सर।
अब सेलेक्ट होने के बाद आप कहते हैं Selection हो गया, मैं कहता हूँ ओके, हमने तो वीडियो कॉल पे भी खैर बात कर ली थी और वहीं रुक जाते तो ये इंटरव्यू नहीं होता।
जी सर, की थी।
अब इस इंटरव्यू में जितने व्यूज जाएंगे, जितना सर्कुलेट होगा, वो सब दुआएं बटोर रहे हो आप लोग।
जी सर।
और यही और आपको तो करना भी ऐसा चाहिए, नेचर भी आपका अच्छा है और दिल्ली पुलिस में अब इतने बढ़िया बढ़िया नेचर वाले स्टूडेंट्स जो है आने लग रहे हैं, वो बेहद ज़्यादा ज़रूरी है।
जी सर।
अब दिल्ली पुलिस से डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको हर थाने में हमारे स्टूडेंट जगह हमारे जिगर के टुकड़े बैठे हुए नजर आएंगे। तो अब आते हैं वापसी टॉपिक पे। अगर इंग्लिश में वोकैब का तो आपने तरीका ये बताया, और मॉक टेस्ट जब आपने लगाने स्टार्ट किए, एक एक करके बात करते हैं, चलो पहले ग्रामर से बात करते हैं, क्योंकि आप हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से थे तो हिंदी मीडियम वालों को बड़ी हेल्प मिलेगी।
जी सर। जी सर। जी सर। जी सर।
ग्रामर जब आपने स्टार्ट की तो शुरू से समझ आना स्टार्ट हो गया मेरा बैच, या क्या दिक्कत?
जी सर। वो सर शुरुआत में जो टॉपिक था आपका वो टेंस का था कुछ, वो इंटरेस्टेड टॉपिक था शुरुआत में ही, वो पास्ट प्रेजेंट ये सब वो आपने समझाया था, वो अच्छा तरीका था आपका, मतलब मुझे तो अच्छा लगा बहुत ज़्यादा।
हम्म। बढ़िया लगा बस।
जी सर। तो सर मैंने नोट्स बनाए थे, हैंड रिटन नोट्स, एक बार बनाने के बाद फिर क्लास लेने की ज़रूरत मुझे मतलब दोबारा नहीं पड़ी, तो नोट्स से रिवीजन किया, फिर बुक्स पे चला गया वो ऐसे।
हाँ हाँ। नहीं पड़ी, नोट से काम चल गया। तो नोट्स लिख के बनाने का फायदा होता है,
जी सर, वैसे बहुत ज़्यादा फायदा होता है।
तो पीएनजी वीएनजी का सांग नहीं पालना चाहिए ना।
नो सर, कभी नहीं, कभी नहीं किया सर मैंने, पीएनजी का यूज़ कभी नहीं किया, इवन जीएस में भी नहीं किया, हैंड रिटन सब कुछ मैंने हैंड रिटन तैयार किया है।
बढ़िया। अच्छा, आपकी लिखने अच्छी आदत, बहुत बढ़िया।
जी सर।
तो भाई ये सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, और आज ये हो रहा है ये एक्चुअली ना, वो कहते हैं ना पीडीएफ पीडीएफ करे हर कोई, पीडीएफ पढ़े ना कोई, कोई पीडीएफ नहीं पढ़ रहा कसम से।
जी सर।
बच्चे को एक मेंटेलिटी ये हो जाती है कि जैसे पीडीएफ डाउनलोड कर ली ना तो ऐसा भ्रम हो जाता है जैसे आ ही गया, आया नहीं है वो।
जी सर। हाँ ये सर, ये सर।
भाई हैंड रिटन नोट्स का इन्होंने फायदा बताया सर, रिवीजन बहुत क्विक होता था और दोबारा क्लास देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी। एक बार आपने तो वीओडी बैच से खत्म किया ना सिलेबस, तो वीओडी से उन्होंने बैच खत्म किया, नोट्स बनाते चले गए और डबल स्पीड पे क्लास देखी, प्रोडक्टिव पढ़ाई की, नोट से काम चल रहा है, रिवीजन हो रहा है, सो ग्रामर में अच्छी खासी बात बन गई।
जी सर, वीओडी से ही वैसे नहीं। जी सर।
तो कॉम्प्रिहेंशन में कैसे, क्योंकि वोकैब हो गया, ग्रामर हो गया।
कॉम्प्रिहेंशन के लिए सर मुझे जो जी सर, मेरा वो वीक था पॉइंट, वो कॉम्प्रिहेंशन मुझसे पी क्यू आर एस भी नहीं बनते थे, तो फिर मैंने एनसीईआरटी से शुरू किया था आपकी बार।
हाँ। हम्म। अच्छा, बहुत बढ़िया।
जी सर, एनसीईआरटी की एट्थ क्लास की और नाइन्थ क्लास की मैंने हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की जो भी मुझे बुक मिली वो मैंने रीडिंग की।
इंग्लिश में, अरे ये अच्छा पॉइंट बताया, मैं यूज करूंगा इसको बच्चों को बताने के लिए।
जी सर। तो सर उसके बाद सर मैंने मतलब नोवेल पढ़ने की कोशिश की, लेकिन मुझसे नहीं पढ़ा नहीं गया वो नोवेल, तो फिर मैं सीधा न्यूज़पेपर्स यूज़ करता था।
अच्छा, फिर ये लेवल आपने यूं बना लिया, बहुत बढ़िया।
जी सर, उसके बाद मैंने प्रैक्टिस की।
तो रीडिंग का यार ये आपने बहुत अच्छा आइडिया बताया भाई, क्योंकि अब आप छोटी क्लास की अगर बुक्स उठा रहे हो तो उनमें अच्छी एक्सप्लेनेशन है, अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाती है।
जी सर, उसमें मतलब अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाती है वो धीरे धीरे।
नाइस आइडिया। तो भाई देखो एक बहुत बढ़िया पॉइंट निकल के आ रहा है जो मुझे बहुत अच्छा लगा, शानदार लगा, कि आप एनसीईआरटीज उठा लो। एक तो जीएस में भी आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा, जीएस का भी बेसिक तैयार होने लग रहा है साथ साथ ही। तो ये जो डायरेक्ट न्यूज़पेपर उठाने की आप कोशिश कर रहे हो मत उठाओ, एनसीईआरटी भी पढ़ लोगे तो वहां से भी है। और जो इंग्लिश के पेपर में कॉम्प्रिहेंशन आता है उसमें हिस्ट्री की लैंग्वेज है, ज्योग्राफी की लैंग्वेज है, वो सारी लैंग्वेज से आप रूबरू होना स्टार्ट हो गए।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो उसमें कोई वर्ड नहीं आता था तो लिखते थे
नहीं सर, उसे मैं हमेशा नोट करता हूँ, जो मुझे नहीं पता रहता तो उसको मैं हमेशा नोट करता हूँ।
जो जब एनसीईआरटी जब आप पढ़ रहे थे तब भी,
जी सर, मतलब जैसे एनसीईआरटी की बुक्स में वैसे तो एट टू टेन कभी ज़रूरत नहीं पड़ी इतनी, क्योंकि वोकेबलरी ठीक है जी वो कर रखी है, तो अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं तुरंत नोट कर लेता था उसको फिर।
ठीक है, वो आलस नहीं था पक्का, आप गूगल सर्च किया आराम से पढ़ा,
जी सर। नहीं नहीं, गूगल सर्च करके तो मैं मीनिंग यूज़ कर लेता था उसको। जी सर।
आराम से लिखते, बहुत बढ़िया। तो ये नोट्स बनाए, मतलब इंग्लिश से यार मनमुटाव हुआ नहीं। तो कभी ऐसा आपने भी कभी बोला यार इंग्लिश वीक है, फलाना ढिमकाना, बोले ऐसा?
नहीं सर। नहीं सर, मेरे मन में कभी ऐसा नहीं आया कि मेरी इंग्लिश वीक है क्योंकि मेरा जो बेस था वो त पहले मैं 10th क्लास तक प्राइवेट में पढ़ा था।
नहीं बोला ना? अच्छा।
तो जब वहाँ के टीचर थे उन्होंने मेरा बेस मतलब अच्छे लेवल का करा करा रखा था।
अच्छे लेवल को डर खौफ इंग्लिश का रहा नहीं।
जी सर। उसके बाद 11th-12th गवर्नमेंट कॉलेज से की, वहाँ पे इंग्लिश सब खत्म हो गई, वहाँ पे कुछ नहीं पढ़ाया गया।
कोई अच्छा। ज़ीरो।
मतलब 2 साल में क बस मैक्सिमम 4 चैप्टर क कराए होंगे उन्होंने। तो उसके बाद फिर आपसे पढ़ा, फिर मजबूत हो गई जी।
बन गया कॉन्फिडेंस है, मज़ा आया।
जी सर। जी सर।
सबसे अच्छी बात क्या लगी मेरी?
आपकी सर अच्छी बात लगी कि आप ज़्यादा स्पीड से भी नहीं पढ़ाते और आपके समझाने का जो तरीका है वो बहुत ही अच्छा है। एक प्रोनाउन में था वो दैट का कॉन्सेप्ट, वो सब बेस्ट है मतलब दैट इतने दैट ये नाउन वो मतलब प्रोनाउन है, ये वो है, ये इसका पार्ट ऑफ स्पीच बनाना, तो अच्छा मतलब बहुत अच्छा।
हाँ। अच्छा वो और रिलेट करके। अच्छा लगा।
जी सर।
उन बच्चों को क्या सलाह दोगे जो ठीक है, जैसे आपके साथ हमारे नटखट आए हुए हैं, जैसे ये कह रहा है सर मेरे तो इंग्लिश मतलब मुझे बड़ा डर लगता है, तो इनके और इन जैसे भाइयों के लिए क्या सलाह दोगे जो कमेंट्स में हमारे पास भी लिखते हैं सर इंग्लिश से बहुत डर लगता
जी सर। सर ये है कि इन्हें आप अपने आप को भी तो समझाना पड़ेगा सर कि हाँ, हम कर सकते हैं। इनके अंदर ये कमी है कि ये बोलते हैं कि मुझसे इंग्लिश पढ़ी ही नहीं जाएगी।
है और पढ़ते भी नहीं है फिर।
पढ़ते भी नहीं, कभी आज तक एक पेपर नहीं पढ़ के देखा, तो आप कैसे कह सकते हो कि मुझसे आती ही नहीं? पहले पढ़ के देखोगे तभी तो पता लगेगा आएगी या नहीं आएगी।
बहुत बढ़िया लाइन। तभी तो पता लगेगा नहीं आए।
जी सर।
और आलस है मतलब वही है पता नहीं यार बचने का तरीका ढूंढ लिया है या क्या है?
ये सर ये है क्या मतलब एक वर्ड पढ़ा तो सब इंग्लिश पूरी समझ में आ जाए ऐसा सोचते हैं, तो ऐसा तो इम्पॉसिबल है ना सर।
इम्पॉसिबल है, बात है पाजी।
तो उसके लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी।
तो भाई मेरे और जो इन्होंने बोला यार 10-12 घंटे पढ़े और मैं हमेशा एक एवरेज बताता हूँ, अगर इन्होंने 300 दिन भी पढ़ाई की होगी, टोटल ओवर मिला के भाई 200-300 दिन हो गए।
जी सर। जी सर।
अगर हम 200-300 दिन माने, 10 घंटे की एवरेज 3000 घंटे हो गए। 3000 घंटे पढ़ने के बाद बच्चा 44 रैंक लाके अपने जीवन में कामयाबी इसने पाई है, सिंपल सी चीज है। तो आसान तो है नहीं रास्ता, मुश्किल है। और इतना मुश्किल रास्ता मतलब डिसिप्लिन कैसे मेंटेन किया? मेरा तो ये होता है मतलब
सर डिसिप्लिन तो वो क्या था ना सर, मेरे पापा जी थे वो 2022 में एक्स मतलब देहांत हो गया था उनका।
2022 में किस वजह से?
जी सर, वो कैंसर हो गया था उनको।
अच्छा।
तो उसके बाद उनकी जो बातें थी वो कहते थे कि गरीबी से अगर निकलना है तो एक ही रास्ता है पढ़ाई। जी सर, तो वो ही मेरा मोटिवेशन था और उसके बाद मेरी सिस्टर है जो, उन्होंने मेरा मतलब जैसे दूसरा फादर का रोल अदा किया है हमारे जीवन में।
और गरीब लोगों के लिए खासकर। हम्म।
वो मतलब गवर्नमेंट मतलब जो स्कूल में पढ़ाती हैं वे, उन्होंने मतलब बहुत हेल्प किया हमारी।
बहुत मतलब एक होता है ना माँ की तरह डांटना।
जी सर। जी सर, बिल्कुल।
अब बड़ी बहन तो यार मेरे अगर मैं भी अब जिक्र करूँ
मतलब हमारी सक्सेस के पीछे मतलब बहन का, मम्मी और पापा सबका इक्वल रोल है जी।
तो उन्होंने वो संभाल लिया चीज़ों को, है ना, वहां से डिस्ट्रैक्ट नहीं होने दिया, बहुत बढ़िया।
जी सर।
वरना ऐसे में कई बात हो ना बाप का साया नहीं रहता ना तो बेटे के बिगड़ने के चांसेस बड़े ज्यादा बढ़ जाते हैं।
ऐसे मतलब जी सर, मेरे पास सर गाइडेंस नहीं थी, लेकिन सपोर्ट अच्छ अच्छी थी घर परिवार से, कि तू हाँ कर कोई नहीं दिक्कत नहीं हो जाएगा।
हम्म। वही है ना, संस्कार अच्छे मिल गए तो संस्कारी बच्चा क्या होता है, बाहर जाके पॉजिटिविटी ढूंढेगा।
जी सर। जी सर।
बाहर जाके आप किसी से ये भी पूछ सकते हो कि भाई मेला कहाँ लगता है, और बाहर जाके ये भी पूछ सकते हो कोचिंग कहाँ लगती है।
जी सर। जी सर।
तो वो संस्कार हैं। और जो है बहुत बहुत शुक्रिया आपकी बड़ी बहन का। और बड़ी बहन का रोल मैं भी इसलिए जो कह रहा हूँ, मेरी जो बड़ी सिस्टर है, मेरे से वो करीब पाँच एक साल बड़ी हैं, तो जो मेरा टीचिंग में आना हुआ था वो उनकी वजह से हुआ था।
जी सर।
वो पहले पढ़ाती थी, तो जब वो घर पे पढ़ाती थी तो बच्चे आते थे, तो जैसे वो छोटे बच्चे होते थे six seventh eight nine tenth वाले, तो बैठी होती थी, तो कई बार वो होती थी ऐसी कि वो अगर लेट है, ठीक है, अपने कॉलेज करती थी और पढ़ाती भी थी, कॉलेज से लेट है तो कभी ये होता ना भाई छोटे बच्चे तो पढ़ा तो कोई भी लेगा, तो मैं बैठ गया, इलेवेंथ क्लास की ये बातें होंगी करीब करीब।
जी सर। जी। जी सर। यस।
तो फिर मैंने क्या किया, दी से बोला कि यार सिक्स सेवन्थ वालों छोटे बच्चों को मैं पढ़ा लेता हूँ, ठीक है। ऐसे ही मजा आया एक दिन जब मैंने पढ़ाया, तो मैंने पढ़ा, उनको बड़ा मजा आया। तो फिर बहन ने क्या किया, ठीक है तो, तो इनकी फीस भी ना फिर तू ही जो है आहिस्ता आहिस्ता रख लियो।
जी सर।
वो पॉकेट मनी मिलनी चालू हुई और छोटी उम्र में ग्यारहवीं क्लास में बंदे को पैसे मिल जाए, बड़ा मजा। तो वहां से मेरा बेसिकली टीचिंग में आना हुआ था।
जी सर।
फिर जॉब मिली, पसंद नहीं आई, क्योंकि टीचिंग एक नशा है, आप भी जब करेंगे ना तो मुझे बड़ा इंटरेस्ट आया।
जी सर।
और मैं तो आज अभी आपने बोला तो मुझे भी वो याददाश्त ताज़ा हुई। अगर मुझसे भी कोई पूछे तो ठीक है, पिताजी हालांकि मेरे इंग्लिश के टीचर थे, फिर वो दिल्ली पुलिस में लगे। तो यहाँ से मतलब घर का जो फैमिली का सदस्य है ना, वो आपका, अगर आप अपनी फैमिली की कदर करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, तो वो आपको होता है ना, पत्थर से भगवान बनने की ताकत रखते हैं। और शुक्र है परमपिता परमात्मा के कि पिताजी के जाने के बाद सिस्टर ने संभाला। और अब आते हैं जी दूसरी वाली बात पे, तो वो आपके अंदर मोटिवेशन रहा। फिर कभी ये तो नहीं रहा होगा पढ़ने का मन नहीं कर रहा है ऐसा फलाना,
जी सर। नहीं सर, अगर पढ़ने का मन नहीं भी करता था तो घर की याद आ जाती, कैसे घर को सुधारा जाए।
तो फिर वहां से अपने आप ठीक है, तो मोटिवेशन मोटिवेशन की साला जरूरत ही नहीं पड़ी होगी क्या
जी सर। अगर नहीं मोटिवेशन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी, अगर होता था तो कोई वीडियो देख ली मोटिवेशनल तो उससे काम चला जाता था।
काम चलाना है।
जी सर।
ये भी ठीक है, हाँ टेम्परेरी हो मतलब पढ़ने तो पढ़ो।
मैंने सर मतलब अगर लाइब्रेरी में भी हूँ, मैंने खड़ा होके पढ़ाई की है, मतलब अगर नींद आ जाती थी तो खड़ा हो जाता था लाइब्रेरी में भी।
अच्छा,
मैं कभी शर्म नहीं की इस बात में।
तो इसलिए तो आज पैरों पे खड़े हो।
जी सर।
<laughs> शर्मीले बंदे यार, कहाँ वो लाइब्रेरी में ही रह जाते हैं। तैयारी तो हर कोई करता है, ठीक है, क्योंकि हमने भी यार हजारों बच्चा होता है बैचेस में, उनमें से Selection तो चंद ही है, और वो वही है जो अपना एफर्ट भी डालता होता है।
जी सर। जी सर।
क्या ना बेटा, सारा आप टीचर पे डिपेंड कर जाओगे, इम्पॉसिबल है। आपके अंदर जो मैंने इनसे या जितने भी इंटरव्यू लिए आज तक, मैंने हर बच्चे में एक अपनी कला देखी है कि उसका अपना एक तरीका है हर सब्जेक्ट को पढ़ने का।
जी सर, सब
हम चाहे कुछ भी कह लें, आप ऐसे इंग्लिश पढ़ो या मैथ्स वाले सर जो भी कह लें कि ऐसे मैथ्स पढ़ो, कुछ ना कुछ बच्चा अपना तरीका ढूंढता है, हमें नहीं पता।
जी सर।
और मैं भले ही आप सब जानना चाहोगे, मैं इनके मुंह से सुनना भी चाहूंगा, ये बता भी नहीं पाएंगे। ऐसे अनोखे गरीब अजीबो गरीब होंगी चीजें। जैसे इन्होंने वो क्या बताई, आपने बता दी पूरी किताब आप पढ़ रहे हो, फिर पढ़ रहे हो, फिर पढ़ रहे हो, फिर पढ़ रहे हो, लेकिन कैसे?
जी सर। जी सर।
इन्होंने बोला सर मुझे वर्ड ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं पड़ती थी, मुझे क्विक याद हो जाता था।
जी सर।
अब अगर ये चीजें आप बताना चाहोगे कैसे, वो अंदरूनी कला है, ठीक है, वो मुश्किल है और आप एक्सप्लेन भी नहीं कर पाओगे, ये प्रैक्टिकली है।
जी सर, वो मतलब एक्सप्लेन करना मुश्किल है सर। जी सर।
तो वो अपनी कला को ना थोड़ा पहचानिए, और वो तब आएगी जब आप मेहनत करते रहेंगे, बार बार सीखते रहेंगे, सीखते रहेंगे। जैसे एम एस धोनी जो कहते थे कि भाई विकेट कीपर बॉल पकड़ता है तो पीछे हाथ लेके जाता है, ये सिखाया जाता है।
जी सर जी सर।
उस बंदा क्या करे, वो पीछे हाथ नहीं लेके जा रहे, वो डायरेक्ट बॉल आई पकड़ी लगा दी।
जी सर।
वीरेंद्र सहवाग, अब बैट्समैन को बोला जाता है फुटवर्क, भाई ऐसे खेलता था कि पैर जैसे ज़मीन पे धसे हुए हैं और वो पैर की मूवमेंट ही नहीं है, पैर तो चलता ही नहीं था उसका, आई का और हैंड कोऑर्डिनेशन था वो बेस्ट था, बेस्ट बेस्ट बैट्समैन बन गए।
जी सर।
तो अपना आप तरीका ढूंढिए, हर टॉपर के पास अपना तरीका होता है जो शायद वो इंटरव्यू में बता भी नहीं पाए। और चलो अब बात करते हैं, छोटी करते हैं, छोटा रखते हैं इंटरव्यू को, मॉक टेस्ट की। जैसे आप मॉक टेस्ट जब लगा रहे हैं उसका एनालाइज कैसे करते हैं मॉक टेस्ट?
जी सर। सर मैं पहले मतलब जो भी चीज़ थी मतलब मैं पूरा एनालिसिस करता था, जो मेरे से बनता था।
जैसे सपोज cpo का मेंस का मैंने 200 क्वेश्चन का आपको मॉक टेस्ट दे दिया, आपने वो सोल्व किया, अब 200 में से अभी कितने आए इंग्लिश में नंबर?
जी सर। जी सर। मेरे सर 185 जी सर।
185, बहुत शानदार। ठीक है, तो 185 200 में से आए।
जी सर।
तो मॉक टेस्ट में कितने आते थे फिर?
मॉक टेस्ट में सर मेरे शुरुआत में जब मैं लगा था तो 149, 150 तो यहाँ से स्टार्ट किया था।
अच्छा, हाँ हाँ,
तो फिर धीरे धीरे मैं मतलब जैसे कॉम्प्रिहेंशन सुधरा तो थोड़ा लेवल और स्कोर बढ़ गया।
हम्म, और मार्क्स बढ़ गए, ठीक है।
जी सर। तो उससे जी लास्ट हाईएस्ट आए थे सर मेरे 180।
और लास्ट हाईएस्ट कितने आए थे मॉक टेस्ट में नंबर? 180 हाईएस्ट मॉक टेस्ट में आए थे और एग्जाम में 185 आए।
जी सर, उससे 185।
तो मॉक टेस्ट में कहीं ना कहीं लगता है आपको थोड़ी सी कई बार टू द पॉइंट चीजें नहीं देते हैं, cpo ओरिएंटेड नहीं होती हैं, होता है ना ऊपर नीचे थोड़ा,
जी सर, वो जी सर, वो ऐसा होता था मतलब जैसे कोई भी वर्ड है मतलब ऐसा है कि प्रीवियस ईयर में भी कोई क्वेश्चन मैच नहीं करता था।
आया ही नहीं है, मैच ही नहीं हो रहा,
जी सर, टीचर ने भी नहीं पढ़ाया, तो कोई चीज़ आती थी तो मैं हमेशा नोट करता था।
लिखते थे उस वर्ड को जो नया वर्ड मिल जाता है,
जी सर, अ, मैं मैंने कभी इस चीज़ में आल, आलस्य नहीं किया।
तो वो एनालाइज करना आपका बेहतर, नंबर बढ़े होंगे इससे फिर।
जी सर।
तो बेटा जो मॉक टेस्ट एनालाइज नहीं करते ना, वो बच्चे पता है क्या कर रहे होते हैं, वो सेम नॉलेज को बार बार घिस रहे होते हैं। भाई इनके पास जितना आज ज्ञान है, इनको मैंने एक मॉक टेस्ट दिया 200 नंबर का, जो आते थे वो तो ठीक है, जो नहीं आते वो इन्होंने सीख लिए, तो इनकी नॉलेज बढ़ी। जब ये अगले मॉक टेस्ट में जाएंगे तो हर मॉक टेस्ट इनकी नॉलेज को बढ़ाएगा। बच्चा क्या करता है, एक मॉक टेस्ट नंबर नहीं बढ़ रहा यार, एक और मॉक टेस्ट देता हूँ, एक काम करता हूँ दिन में दो मॉक टेस्ट देता हूँ। जिसको ढंग से एनालाइज करना होता है ना, वो कम मॉक टेस्ट देता है, दिन का एक एवरेज ही रखता है, लेकिन उसको एनालाइज करने में ज्यादा वक्त देता है, तो वो समय जरूर से जरूर बिताना। और 2022 में मेंस के टाइम पे कितने मॉक टेस्ट लगाए थे आपने फर्स्ट टाइम दिया था?
उसके टाइम सर 25 से 30 बस इतना ही, ज़्यादा नहीं लगाए।
इतने लगाए थे, तो 35-40 मॉक टेस्ट आपके हिसाब से सही बहुत है यार, अगर महीने पहले भी बंदा लगेगा दिन की एक एवरेज उठा के, तो भाई 35-40 के करीब मॉक टेस्ट जो है वो सफिशिएंट है, इतने आप मॉक टेस्ट लगाइए।
जी सर, 35-40 मॉक टेस्ट बहुत होते हैं मतलब। जी सर। जी सर।
और कोई भी अगर क्वेश्चन आपका होगा तो आप कमेंट्स कर दीजिएगा। हर इंटरव्यू का पर्पज एक ही होता है लड्डू, आप जैसे भाई को देखकर कि इनका हुआ है मेरा भी हो जाए, ये पर्पज होता है। प्लस आपको गाइडेंस सारी मिल गई, इन शॉर्ट है, कोचिंग करके अच्छे से रिवीजन कीजिए, ठीक है, प्रैक्टिस कीजिए, फिर मॉक टेस्ट लगाइए, मॉक टेस्ट को एनालाइज कीजिए, आप जो है Selection ले जाएंगे। लेकिन ये रास्ता 3000 आवर्स का है, 3000 आवर्स इन्होंने पढ़ाई की है। एवरेज सब बच्चों का कॉमन देखें ढाई हजार थी।
जी सर।
अच्छा, तुमने कभी ऐसी कैलकुलेशन किया था इतने घंटे होते?
नहीं सर, ऐसे मैंने कभी नहीं किया।
तो अब लग नहीं रहा कि ठीक है यार कुछ अचीव तो किया है साला, तीन हजार घंटे यार।
नहीं सर, ऐसा तो है क्योंकि मतलब गांव में भी अच्छा माहौल है इस चीज़ से।
अच्छा, तो आपके गांव में से कितने हुए हैं ऐसा ही अभी तक सेलेक्ट?
तो सर ऐसा ही दिल्ली पुलिस में तो सर आई थिंक मुझे लगता है कि पिछले दस साल में तो कोई मतलब पिछले दस साल में कोई नहीं हुआ तो मैं पहला जी उससे पह, उससे पहले तो पता नहीं कोई था कि नहीं था पर दस पंद्रह साल पहले नहीं हुआ कोई।
कोई सिलेक्ट नहीं हुआ, तुम पहले हो। तो अब तो लहर दौड़ेगी। अच्छा दस साल में कोई नहीं। तो अब तो लहर दौड़ेगी गाँव में सब पढ़ेंगे।
जी सर। बस हाँ जी वो तो कुछ तो होगा सर बच्चों में जुनून तो आएगा ही थोड़ा बहुत।
है ना? लेकिन भेजना फिर मेरे पास ही है सबको।
जी सर
<laughs> सारी लहर <laughs> चलिए मेरे भाई और खुश रहिए।
आपके पास ही भेजेंगे क्या कहाँ भेजेंगे?
Aryan आए बड़ा अच्छा लगा और जब इनका Selection हुआ आपने इंस्टाग्राम पे शायद रील डाली होगी क्योंकि इंस्टाग्राम हम बहुत कम यूज़ करते हैं अपनी टीम संभाल लेती है।
जी सर। जी सर।
तो मैंने जैसे ही हुआ ना कि जिस दिन रिजल्ट आता हम भी थोड़ा सा एक्टिव हो जाते हैं यार जो आ रहा होगा मुझे रिप्लाई करना है।
जी सर जी सर जी सर।
तो उन्होंने रील डाली मैंने उस पर तुरंत देखा मैंने साढ़े बारह या कब मैंने फिर तुरंत वो यूट्यूब पर भी शेयर किया।
जी सर।
और बड़ा अच्छा लगता है अब परमपिता परमात्मा करे 2024 में जो जो बच्चे इंटरव्यू देख रहे हैं आप लोगों का Selection हो लेकिन घबराने से Selection नहीं होगा। दिल खोल के जी जान लगा के पढ़ते रहिए। कोई चीज़ किसी को एक बार में समझ आती है किसी को दो किसी को मैक्सिमम तीन लेकिन समझ आती है। गरीब परिवार के लिए गवर्नमेंट जॉब के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं होता सेफ होने का। एक बार आप सेफ हो जाए उसके बाद अगर आपका कोई एक्स वाई जेड और भी मन है करने का आप वो कर सकते हैं लेकिन पहले अपना और अपने परिवार को एक सेफ जोन में ले आओ। ठीक है चलिए bye bye take care thank you.